हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GS from basics में। और आज हम लेके आए weekly current affair 11 July से लेकर 16 जुलाई 2022 तक के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो जो पूरे वीक में हमने कवर किए थे, तो साथ आज हम उसका करेंगे क्विक रिवीजन और जितने भी हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे सभी के हम फैक्ट्स के बारे में भी जो हमारे इंपॉर्टेंट होंगे उनके बारे में भी बात करेंगे। और गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले मैं कहना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको यहाँ weekly current affair के साथ साथ हमारा डेली current affairs भी मिलता रहेगा। तो चलिए फिर गाइस शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। तो आज का हमारा पहला फर्स्ट क्वेश्चन है, चर्चा में रही मानगढ़ पहाड़ी किस राज्य में स्थित है? तो मानगढ़ पहाड़ी राजस्थान में, और राजस्थान में अगर देखा जाए तो राजस्थान के बांसवाड़ा में है। और यहाँ इस क्षेत्र को, इस पहाड़ी को राष्ट्रीय महत्व की स्मारक घोषित करने की बात चल रही है, इसीलिए मानगढ़ पहाड़ी फेमस है। नेक्स्ट है अगला, 8 जुलाई 2022 को कहाँ पर हरियाली महोत्सव 2022 का आयोजन किया गया? तो हरियाली महोत्सव नई दिल्ली में आयोजित किया गया और ये पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने आयोजित किया। नेक्स्ट है अगला, किस देश को वर्ष 2022 से 26 की अवधि के लिए अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सुरक्षा हेतु यूनेस्को के 2003 कन्वेंशन के अंतर सरकारी समिति के लिए चुना गया? तो ये है हमारा ही देश भारत। तो भारत को चुना गया यूनेस्को के लिए और यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में, पेरिस है फ्रांस में। नेक्स्ट है अगला, अक्सर चर्चा में रहने वाला न्यायमूर्ति रोहिणी आयोग का संबंध किससे है? तो न्यायमूर्ति रोहिणी आयोग का संबंध है ओबीसी से, और ओबीसी का जो आयोग है वो है आर्टिकल 338 बी। एससी के लिए आर्टिकल 338 में आयोग और एसटी के लिए है 338 ए में आयोग। और ओबीसी के लिए संविधान संशोधन हुआ था 102वां और ईडब्ल्यूएस के लिए संविधान संशोधन हुआ था 103वां। नेक्स्ट है, हाल ही में वर्ष 2022-23 के लिए भारतीय उद्योग परिसंघ सीआईआई के अध्यक्ष पद के लिए किसे नामित किया गया है? तो आर दिनेश को नामित किया गया है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। हाल ही में खबरों में ना डेरेचो क्या है? तो डेरेचो एक तूफान है और ये तूफान अगर देखा जाए कहाँ आया है? अमेरिका में आया है और इस कारण जो आसमान है इसका कलर हरा हो गया है। और जो डेरेचो है ये एक स्पेनिश वर्ड है, तो ये भी हमें ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, 7 जुलाई 2022 को किस राज्य में खारची महोत्सव मनाया गया? तो ये जो खारची महोत्सव मनाया गया ये मनाया गया त्रिपुरा में। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट, प्रतिवर्ष किसवाली भाषा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 7 जुलाई को मनाया जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ की पूर्व मुख्य अर्थशास्त्रियों की दीवार पर प्रदर्शित होने वाली पहली महिला कौन है? तो गीता गोपीनाथ। तो गीता गोपीनाथ दूसरी भारतीय हैं लेकिन पहली महिला हैं। और अगर बात करें पहले भारतीय कौन थे तो आरबीआई के पूर्व गवर्नर रघुराम राजन। तो रघुराम राजन थे पहले भारतीय और दूसरे भारतीय हैं गीता गोपीनाथ, लेकिन ये पहली महिला है, तो ये भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, 8 जुलाई 2022 को किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो अबे का निधन हो गया? तो ये जापान के प्रधानमंत्री थे। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष 11 जुलाई को मनाया जाता है।
हाल ही में किसे उपचुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है? तो आर के गुप्ता को उपचुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है। और जो हमारे राजीव कुमार हैं, राजीव कुमार हमारे मुख्य निर्वाचन आयुक्त, तो इनका नाम भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, हाल ही में किसने गीगामेश संपर्क समाधान नामक पायलट परियोजना शुरू करने के लिए दूरसंचार विभाग के साथ अनुबंध पर हस्ताक्षर किए हैं? तो एस्ट्रोम ने किए हैं। और एस्ट्रोम क्या करेगा, जो गांव में है तो गांव में इंटरनेट को बढ़ाएगा, तो इसके लिए एस्ट्रोम ने समझौता किया है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस संस्थान के शोधकर्ताओं ने आर्यभट्ट प्रथम नामक एनालॉग चिपसेट का एक प्रोटोटाइप विकसित किया है? तो आईआईएससी बेंगलोर। और आईआईएससी बेंगलोर के एक व्यक्ति हैं प्रतीक कुमार, उनके द्वारा ये चिप विकसित की गई है। नेक्स्ट, चर्चा में रहा संकल्प भूमि बरगद वृक्ष परिषद कहाँ स्थित है? तो ये बड़ौदरा गुजरात में है। और इस क्षेत्र को भी मेरा संकल्प भूमि बरगद वृक्ष परिषद, इस पूरे परिषद को अगर देखा जाए तो राष्ट्रीय महत्व की स्मारक घोषित करने की बात कही गई है। और ये बी आर अंबेडकर से संबंधित है। अब बी आर अंबेडकर से संबंधित है तो जैसे अभी हमने देखा था एक राजस्थान की पहाड़ी थी, तो राजस्थान में हमारी जो पहाड़ी है वो बांसवाड़ा में थी, मानगढ़ पहाड़ी। और इसके अलावा अगर बात आती है जो ये है हमारा बड़ौदरा का, इसके अलावा एक और है महाराष्ट्र के सतारा का प्रताप राव भोसले स्कूल, उसकी भी बात चल रही है कि उसे भी राष्ट्रीय स्मारक का महत्व का दर्जा दिया जाए। नेक्स्ट है अगला, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री रनिल विक्रमसिंघे ने इस्तीफा दिया? तो ये कहाँ के हैं? ये है श्रीलंका के, ऑप्शन ए। किसने मिसेज यूनिवर्स डिवाइन 2022 का खिताब जीता है? तो ये जीता है पल्लवी सिंह ने। और हरनाज संधू ने जीता है मिस यूनिवर्स का। शनि सेठी ने मिस फेमिना इंडिया का जीता है। इसके अलावा खुशी पटेल ने जीता है वर्ल्ड वाइड का। और अगर बात आती है मिस वर्ल्ड का, कैरोलिना ने जीता है। नेक्स्ट है, हाल ही में किसने स्वनिधि महोत्सव का शुभारंभ किया है? तो स्वनिधि महोत्सव का शुभारंभ हरदीप सिंह पुरी ने किया है। शहरी और आवास मामलों के मंत्री हैं ये। 28 जनवरी से 26 फरवरी 2023 तक कहाँ पर भारत का सबसे बड़ा शॉपिंग फेस्टिवल आयोजित होगा? ये नई दिल्ली में आयोजित होगा। जुलाई 2022 में किसने विंबलडन 2022 में महिला सिंगल्स का खिताब जीता है? एलिना रिबाकिना ने जीता है। तो विंबलडन की बात आती है तो इससे सबसे पहले हुआ था ऑस्ट्रेलियन। ऑस्ट्रेलियन में मेल में अगर देखा जाए राफेल थे और एशले बार्टी थी मेल और फीमेल में। फिर उसके बाद में हुआ था फ्रेंच ओपन। फ्रेंच ओपन में भी हमारे मेल कैंडिडेट राफेल नडाल थे, लेकिन अगर फीमेल कैंडिडेट की बात करी जाए तो वहाँ थी ईगा स्वेटेक। और अब जो हुआ विंबलडन, तो विंबलडन में हमारे आते हैं नोवाक जोकोविक और अब जो फीमेल है वो है एलिना रिबाकिन। तो ये नाम आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस का आयोजन कब किया जाता है? तो मत्स्य किसान दिवस जो मनाया जाता है ये हमारा मछली पालन से संबंधित है। और मछली पालन अगर देखा जाए कि जितने भी हमारे पशुपालन मंत्रालय द्वारा है तो इसको बढ़ावा देने के लिए इसकी शुरुआत की जाती है और ये मनाया जाता है 10 जुलाई को। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, 10 जुलाई 2022 को चीन और किस देश के बीच में सी गार्जियन 2 अभ्यास शुरू हुआ है? तो ये चीन और पाकिस्तान के बीच में शुरू हुआ है। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, भारत का पहला एलिवेटेड शहरी एक्सप्रेसवे कौन सा होगा? तो द्वारिका एक्सप्रेसवे भारत का पहला एलिवेटेड शहरी एक्सप्रेसवे होगा। और ये कहाँ बन रहा है? तो ये दिल्ली और हरियाणा में बन रहा है। चर्चा में रहा आईएनएस विक्रांत क्या है? तो आईएनएस विक्रांत एक विमान वाहक पोत है और इसको 15 अगस्त को लॉन्च किया जाएगा, क्योंकि 15 अगस्त के दिन अगर देखा जाए तो उस दिन है हमारा स्वतंत्रता दिवस और आज़ादी की 75वीं वर्षगांठ है, इसलिए इसे लॉन्च किया जाएगा। हाल ही में किसे वाईएसआर कांग्रेस का जीवन पर्यंत अध्यक्ष चुना गया है? तो वाईएस जगनमोहन रेड्डी को चुना गया है। और जो वाईएसआर कांग्रेस है ये 2011 में कांग्रेस से अलग होकर बनी थी। नेक्स्ट है, हाल ही में किस मंत्रालय द्वारा प्रधानमंत्री राष्ट्रीय प्रशिक्षु मेले का आयोजन किया गया है? तो कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट, चर्चा में रहे अर्जुन बबूता किस खेल से संबंधित है? तो अर्जुन बबूता शूटिंग से संबंधित है और इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में निर्माण श्रमिकों के लिए मिशन कौशल कर्मी की शुरुआत की गई? तो ये नई दिल्ली में शुरुआत की गई है। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे international fund for agriculture development का नया अध्यक्ष चुना गया है? तो अल्वारो लोरियो को चुना गया है और ये स्पेन के हैं और इनसे पहले थे गिलबर्ट हांगवो, लेकिन अब जो चुने गए हैं वो हमारे अल्वारो लोरियो चुने गए हैं और ये स्पेन के हैं। हाल ही में किसने नए संसद भवन की छत पर राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह अशोक स्तंभ का अनावरण किया है? तो ये नरेंद्र मोदी जी द्वारा किया गया है। और जो ये नया अशोक स्तंभ बना है ये है कांसे का, और कांसा जो होता है वो तांबे तांबे और टिन का मिक्सचर होता है। नेक्स्ट, प्रतिवर्ष विश्व मलाला दिवस का आयोजन कब किया जाता है? तो मलाला दिवस जो मनाया जाता है ये मनाया जाता है प्रत्येक 12 जुलाई को, क्योंकि 12 जुलाई 1997 को मलाला यूसुफजई का क्या हुआ था, जन्म हुआ था, तो उन्हीं के जन्मदिन पे 12 जुलाई को मलाला दिवस मनाया जाता है। और इन्हें 2014 में नोबेल पुरस्कार मिला था और भारत में कैलाश सत्यार्थी को इनके साथ नोबेल पुरस्कार मिला था। और कैलाश सत्यार्थी का एक आंदोलन है बचपन बचाओ आंदोलन। नेक्स्ट, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में स्थित देवघर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है? तो ये हवाई अड्डा कहाँ पर है? ये हवाई अड्डा झारखंड में स्थित है। और झारखंड में अगर देखा जाए तो बाबा बैजनाथ धाम जाने के लिए इसका आयोजन उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट, वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्टस 2022 के रिपोर्ट के अनुसार भारत किस वर्ष में दुनिया के सबसे अधिक आबादी वाले देश के रूप में चीन से आगे निकलने का अनुमान है? तो ये 2023 में। अब 2023 बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि जी ट्वेंटी की भी मीटिंग होने वाली है भारत में ही 2023 में, जम्मू कश्मीर में। और 2023 को अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया मोटे अनाज या बाजरा का, और भारत में ही हॉकी वर्ल्ड कप होगा उड़ीसा में।
तो इसलिए 2023 इंपॉर्टेंट है और 2023 में ही जो भारत की जनसंख्या है वो चीन से भी आगे निकल जाएगी। नेक्स्ट, हाल ही में किस देश के प्रख्यात पुरातत्वविद और इतिहासकार डॉक्टर इनामुल हक का निधन हो गया? तो ये है बांग्लादेश के, ऑप्शन डी। निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? 11 जुलाई 2022 को प्रसार भारती का नया लोगो का अनावरण किया गया, सही है। प्रसार भारती एक स्वायत्त वैधानिक निकाय है, सही है। इसका मुख्यालय दिल्ली में है, ये भी सही है। उपयुक्त सभी, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। हाल ही में जापान ने किसे order of the rising sun award से सम्मानित किया है? तो नारायण कुमार को किया है। भारत और जापान के रिश्ते अच्छे हों ताकि। हाल ही में खबरों में ना सिंगलीला नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो ये पश्चिम बंगाल में स्थित है और पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में स्थित है। और ये इसलिए फेमस अभी हुआ है, इसलिए चर्चा में आया है क्योंकि यहाँ पर रेड पांडा को अगर देखा जाए तो जंगलों में छोड़ा जाएगा। नेक्स्ट है, हाल ही में भगवान देवी डागर ने विश्व मास्टर एथलीट्स चैंपियनशिप में 100 मीटर स्प्रिंट में कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है, तो ऑप्शन है इसका राइट आंसर। विश्व शांति फोरम 2022 का आयोजन निम्न में से किस देश में किया जाएगा? तो ये किया जाएगा चीन में। नेक्स्ट है, 11 जुलाई 2022 को किसे कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 के लिए भारतीय महिला क्रिकेट टीम का कप्तान बनाया गया? तो ये बनाया गया हरमनप्रीत कौर को बनाया गया, ऑप्शन डी। निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सही है? तो केंद्र सरकार 75वें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर हर घर तिरंगा राष्ट्रीय अभियान शुरू करेगी, सही है। यह अभियान राष्ट्रीय संस्कृति मंत्रालय द्वारा शुरू किया जाएगा, ये भी सही है। इसका उद्देश्य लोगों में देशभक्ति की भावना को जागृत करना और तिरंगे के प्रति जागरूकता लाना है, तो यानी उपयुक्त सभी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट, 12 जुलाई 2022 को किस राज्य का राज्य नई शिक्षा नीति 2020 लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? तो देश का पहला राज्य वैसे तो है हमारा कर्नाटक, लेकिन अभी जो लागू करी है वो हमारी 12 जुलाई को उत्तराखंड ने करी है प्री प्राइमरी लेवल पर, जबकि कर्नाटक ने पूरे राज्य में लागू करी है, लेकिन उत्तराखंड ने केवल प्री प्राइमरी लेवल पर आंगनबाड़ी और बाल वाटिका में ही केवल लागू की है। तो इसका आंसर हो गया उत्तराखंड। नेक्स्ट, हाल ही में केंद्रीय कपड़ा मंत्री पीयूष गोयल ने कहाँ पर राष्ट्रीय फैशन प्रौद्योगिकी संस्थान एनआईएफटी का उद्घाटन किया है? तो पंचकुला। और पंचकुला कहाँ पर है? हरियाणा में स्थित है। और ये हरियाणा का पहला है, लेकिन भारत का 17वें नंबर का कॉलेज है। नेक्स्ट, I to you to के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? 14 जुलाई 2022 को इसका दूसरा, तो दूसरा नहीं होगा, पहला शिखर सम्मेलन आयोजित किया जाएगा, फर्स्ट होगा हमारा पहला सम्मेलन। I two U two Bharat, Israel, USA और यूएई का नया समूह है, बिल्कुल सही है। इसे बेस्ट एशियन क्वाड भी कहा जाता है, सही है। इसका गठन अक्टूबर 2021 में हुआ, सही है। तो केवल ऑप्शन ए ही क्या है इसका गलत है, क्योंकि दूसरा नहीं, ये पहला शिखर सम्मेलन हो रहा है।
नेक्स्ट है, चर्चा में रही कागज आयात निगरानी प्रणाली कब से प्रभावी होगी? तो 1 अक्टूबर 2022 से प्रभावी होगी। और कागज का अगर देखा जाए तो कागज के लिए भारत में नेपानगर अखबारी कागज के लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस है। और विश्व में अगर बात आती है तो विश्व में मॉन्ट्रियल बहुत ज़्यादा फेमस है। मॉन्ट्रियल है कनाडा में और नेपानगर है हमारा मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट, हाल ही में किस टेलीस्कोप ने ब्रह्मांड की पहली रंगीन छवि जारी की है? तो जेम्स वेब टेलीस्कोप ने जारी की है। नेक्स्ट है, 13 जुलाई 2022 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कहां पर गति शक्ति विश्वविद्यालय स्थापित करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? तो बड़ौदा। इसका आंसर हो गया बड़ौदा गुजरात। तो बड़ौदा गुजरात में गति शक्ति विश्वविद्यालय स्थापित होगा। और गति शक्ति जो है पीएम गति शक्ति योजना, तो उसके सात इंजन है जो कि परिवहन से संबंधित हैं। नेक्स्ट, जून 2022 के लिए पुरुष श्रेणी में किसे ICC player of the month का अवार्ड दिया गया? तो ये दिया गया है पुरुष श्रेणी में जॉन बेयरस्टो को और फीमेल कैंडिडेट में ये दिया गया है मेरी जॉन को। तो मेरी जॉन को फीमेल कैंडिडेट और मेल में जॉनी बेयरस्टो को। नेक्स्ट है, हाल ही में कौन सा देश नाटो के तकनीकी सहयोग कार्यक्रम में शामिल हुआ? तो ये यूक्रेन शामिल हुआ है। नेक्स्ट है, जुलाई 2022 में एशियाई यू अंडर 20 कुश्ती प्रतियोगिता में भारत ने कितने पदक जीते हैं? तो ये जो प्रतियोगिता है इसमें भारत ने कितने पदक जीत लिए हैं? इसमें 22 पदक जीत लिए हैं। और ये प्रतियोगिता कहाँ हो रही है? ये फिनलैंड में आयोजित हो रही है। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष 14 जुलाई को किस देश में बास्तील दिवस मनाया जाता है? तो फ्रांस में मनाया जाता है, क्योंकि फ्रांस की क्रांति हुई थी सत्रह सौ नवासी ईस्वी में 14 जुलाई के दिन, और बास्तील के किले पर जनता ने कब्जा कर लिया था, इसीलिए वहां मनाया जाता है बास्तील दिवस। और फ्रांस से भारत के संविधान में लिया गया गणतंत्रात्मक या जनतंत्रात्मक या लोकतंत्रात्मक व्यवस्था। नेक्स्ट है, हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहां पर पहली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड डिफेंस संगोष्ठी और प्रदर्शनी का उद्घाटन किया है? तो ये नई दिल्ली में किया है। नेक्स्ट, चर्चा में रहा supreme order of the chrysanthemum किस देश का सर्वोच्च सम्मान है? ये जापान का सर्वोच्च सम्मान है और ये अभी हाल ही में शिंजो अबे को उनकी मृत्यु के पश्चात दिया गया है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने अर्न विद लर्न योजना शुरू करी है? तो ये त्रिपुरा सरकार ने शुरू करी है और जो अर्न विद लर्न योजना है ये स्कूल चलो अभियान के तहत शुरू की गई है, जो कि हमारा उत्तर प्रदेश की श्रावस्ती से शुरू हुआ था। नेक्स्ट, टाइम पत्रिका ने वर्ष 2022 में विश्व के सबसे सर्वश्रेष्ठ स्थानों की सूची में किन दो भारतीय शहरों को शामिल किया है? तो अहमदाबाद और केरल को। अहमदाबाद इसलिए शामिल हुआ है क्योंकि यूनेस्को की श्रेणी में शामिल होने वाला भारत का पहला शहर था और दूसरा शहर था जयपुर। और केरल को इसलिए शामिल किया गया है क्योंकि यहाँ पर पर्यावरण से अगर देखा जाए तो इको टूरिज्म है, इस वजह से केरल के कई शहरों को शामिल किया गया है।
नेक्स्ट, भारत का पहला quadrivalent human papilloma virus vaccine QHPV किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो serum institute of India Pune के द्वारा ये विकसित किया गया है। और जो पेपिलोमा वायरस है ये गर्भाशय कैंसर का कारण होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से भारत का पहला कार्बन न्यूट्रॉन हवाई अड्डा कौन सा होगा? तो लेह हवाई अड्डा अगर देखा जाए तो लेह लद्दाख का हवाई अड्डा है, ये पहला भारत का कार्बन न्यूट्रॉन हवाई अड्डा होगा। नेक्स्ट है, हाल ही में the McMahon line a century of discord पुस्तक का विमोचन किया गया है, इसके लेखक कौन है? तो जनरल जे जे सिंह इसके लेखक हैं और मैकमोहन लाइन भारत और चीन के बीच में स्थित है। नेक्स्ट है, 16 जुलाई से 14 अगस्त 2022 तक किसके द्वारा 22वां भारत रंग महोत्सव 2022 आयोजित किया जाएगा? तो ये राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय नई दिल्ली के द्वारा आयोजित किया जाएगा, क्योंकि आज़ादी का अमृत महोत्सव चल रहा है और पचहत्तरवीं वर्षगांठ है, तो 15 अगस्त पर इसे, इस कार्यक्रम को अगर देखा जाए 16 जुलाई से 14 अगस्त तक इस कार्यक्रम को शुरू किया जाएगा, जिसका नाम है भारत रंग महोत्सव। नेक्स्ट हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, जुलाई 2022 में जारी वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2022 में भारत को कौन से स्थान पर रखा गया? तो भारत 135वें स्थान पर है। तो ये बात भी याद रखनी है क्योंकि ये इंडेक्स वाला क्वेश्चन है। इसके अलावा पर्यावरण में अगर हम बात करें तो 180वां स्थान था, खुशहाली में हमारा अगर देखा जाए तो 136वां स्थान था, प्रेस सूचना में हमारा एक 150 डेढ़ सौ नंबर पे था, और अगर बात आती है वायु शक्ति सूचकांक में तो तीसरे स्थान पर था। तो ये कुछ हमारे इंपॉर्टेंट रैंकिंग है, तो ये भी हमें याद रखनी है। और गाइस जो आज की वीडियो है तो ये हमारी क्विक रिवीजन में है, तो इसकी प्रैक्टिस शीट आपको मिल जाएगी, आप वहाँ से डाउनलोड करके प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। और जिसे आप हमारे telegram ग्रुप या Whatsapp Group या instagram ग्रुप जो हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और चैनल पर जो वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you guys.